नमस्कार व्यूअर्स, मैं हूं अमीश देवगन और आप देख रहे हैं वीकेंड का सबसे धाकड़ कार्यक्रम Ye Desh He Hamara. ये पॉलिटिकल डिबैकल करा है congress पार्टी ने, बहुत बड़ी गलती है।
Rahul gandhi ने और congress ने दोनों हाथों में लड्डू रखा है। एक तरफ साउथ को साध रहे हैं, दक्षिण को, और दूसरी तरफ नॉर्थ को साध रहे हैं।
ये लड्डू हैं ये।
कि जो भारत का नहीं है वो किसी का नहीं है।
आप धर्म गुरु हैं, आप न्यूट्रल रहिए, आप उसका साथ दीजिए जो सही है।
जिहाद का अर्थ होता है न्याय के लिए लड़ना। महाभारत की लड़ाई भी जिहाद थी, राम रावण की लड़ाई भी जिहाद थी।
ब्यास कब हुए थे? कब परसों हुए थे? बेहुदे जिहाद होती है।
गलत बयान है, आप इनके झूठ का समर्थन कर रहे हैं।
बदतमीजी मत करिए, गलत बयानी
एक कुछ तो सीमा तय करनी पड़ेगी। अरे वोट का भी जिहाद हो रहा है, राम और रावण के बीच में जिहाद हुआ था नहीं, दोनों भगवान शंकर के प्रधान भक्त थे।
आप देख रहे हैं Ye Desh He Hamara, अमीश देवगन के साथ।
नमस्कार व्यूअर्स, मैं हूं अमीश देवगन और आप देख रहे हैं वीकेंड का सबसे धाकड़ कार्यक्रम Ye Desh He Hamara. आज बात होगी दो हाई प्रोफाइल सीटों की, क्योंकि करीब 25 साल बाद गांधी परिवार ने अमेठी से नाता तोड़ लिया, क्योंकि 1999 के बाद यह पहला मौका है, यह पहली बार हो रहा है कि गांधी परिवार का कोई भी उम्मीदवार अमेठी lok sabha seat से चुनाव नहीं लड़ रहा है। हालांकि कई दिनों के सस्पेंस और कंफ्यूजन के बाद जब congress ने Raebareli सीट पर अपने पत्ते खोले तो नया सियासी संग्राम बिछड़ गया, क्योंकि इस सीट पर राहुल का नाम सामने आते ही प्रधानमंत्री मोदी ने एक बड़ा हमला करते हुए कहा कि डरो मत, भागो मत। हालांकि दूसरी तरफ Rahul gandhi कह चुके हैं कि डरो मत, लेकिन सवाल है कि क्या वायनाड के साथ साथ Raebareli से भी चुनाव लड़ने के पीछे Rahul gandhi का पॉलिटिकल डर है, क्योंकि पिछली बार अमेठी से Rahul gandhi की हार हुई थी और इस बार केरल की वायनाड सीट पर भी उन्हें कांटे की टक्कर मिलने का दावा किया जा रहा है। कहा जा रहा है कि लेफ्ट कांटे की टक्कर दे रहा है, तो क्या Raebareli को गांधी परिवार के लिए सेफ सीट मानकर Rahul gandhi इस बार दो दो सीटों से चुनाव लड़ रहे हैं, और क्या वाकई ये सीट Rahul gandhi के लिए सेफ साबित होगी? लेकिन दूसरी तरफ वोट जिहाद से लेकर तुष्टिकरण और ध्रुवीकरण पे भी जोरदार सियासी संग्राम छिड़ गया है। तो आज इन्हीं तमाम मुद्दों पर होगी देश की सबसे बड़ी वीकेंड की चर्चा, Ye Desh He Hamara में व्यूअर्स।
जिंदगी में किसी चीज से डरो मत, कभी नहीं डरो। तो अपने दिल में से डर को निकाल दो।
अरे डरो मत, भागो मत।
lok sabha chunav की लड़ाई अब डर पर आ गई है। congress ने rahul gandhi को Raebareli से लड़ाने का ऐलान क्या किया, pm modi ने उन्हें सीधे ललकार दिया।
अमेठी से भी इतना डर गए, इतने डर गए, वहां से भागकर अब Raebareli में खोज रहे हैं रास्ता। ये लोग घूम घूम कर सबको कहते हैं डरो मत। मैं भी आज उन्हें कहता हूं और बड़े जी भर के कहता हूं, अरे डरो मत, भागो मत।
फिर से अमेठी से भागकर Raebareli में पर्चा डाला। अरे राहुल बाबा, मैं यहां से Raebareli का परिणाम बता देता हूं, आप Raebareli से प्रचंड बहुमत से हारने जा रहे हैं।
इसी के साथ साफ हो गया कि rahul gandhi अब की बार अमेठी से दूर रहने वाले हैं। अमेठी से congress ने सोनिया गांधी के सांसद प्रतिनिधि रहे किशोरी लाल शर्मा को स्मृति ईरानी के खिलाफ मैदान में उतारा है।
जिन्हें अमेठी ने अस्वीकार कर दिया, जो अमेठी छोड़कर वायनाड चले गए, वो Raebareli के पूर्णतः कभी नहीं हो पाएंगे।
क्या वाकई rahul gandhi की और प्रियंका गांधी के बीच में कोई अनबन है?
पॉलिटिकल पावर देना नहीं चाहते प्रियंका गांधी जी को राहुल गांधी कैंप। फैसले सारे राहुल गांधी जी के कैंप के द्वारा होते हैं।
वहीं पाकिस्तान और मुस्लिम आरक्षण पर भी जोरदार बहस छिड़ी हुई है।
पाकिस्तान में अगर चुनाव होता है और rahul gandhi चुनाव में खड़ा होता है तो rahul gandhi बहुत ज्यादा वोट से जीतेगा।
आप ये जजिया कर देंगे क्या? ये congress औरंगजेब के जजिया कर को जबरन लागू करना चाहती है, क्या आप इसको स्वीकार करेंगे क्या?
सवाल है कि क्या bjp की भविष्यवाणी सही साबित होगी या फिर उत्तर प्रदेश और वायनाड से congress की किस्मत बदलने वाले नतीजे सामने आएंगे। आज इसी मुद्दे पर होगी बड़ी बहस। डरो मत।
और अब बहस के आज के मुद्दे क्या है? राहुल का Raebareli जाना डर है या कोई बड़ी रणनीति? Raebareli में सोनिया गांधी के गिरते जनाधार के बीच rahul gandhi की राह क्या आसान होगी? क्योंकि आज भी वहां पर नारे लगे हैं गो बैक राहुल Raebareli के अंदर। वोट जिहाद जैसे मुद्दे उठाकर क्या विपक्ष ध्रुवीकरण, तुष्टिकरण कर रहा है, यह भी आज की बात है, या फिर सरकार तुष्टिकरण कर रही है, यानी bjp तुष्टिकरण कर रही है। मेरे साथ आज कौन-कौन मेहमान हैं, जोरदार तालियों के साथ अभिनंदन करिए bjp के लोकप्रिय प्रवक्ता member of parliament doctor Sudhanshu Trivedi का। जोरदार तालियों से अभिनंदन करिए विवेक श्रीवास्तव जी का, लेफ्ट के नेता, congress के खिलाफ, rahul gandhi के खिलाफ इन्होंने कैंडिडेट दिया है। जोरदार तालियों से अभिनंदन करिए राजकुमार भाटी का, प्रवक्ता समाजवादी पार्टी के। जोरदार तालियों से अभिनंदन करिए प्रोफेसर अनवर पाशा का, राष्ट्रीय जनता दल के हैं, वरिष्ठ नेता हैं। और जोरदार तालियों से हमारे सरप्राइज गेस्ट की एंट्री के लिए तैयारी करिए। हमारे सरप्राइज गेस्ट हैं आज के लंबे अरसे बाद किसी बहस में आ रहे हैं आचार्य प्रमोद कृष्णम। जोरदार तालियों से अभिनंदन है।
जय जय श्री राम, जय जय श्री राम।
चलिए, तो हमारे सारा पूरा पैनल, हमारे सारे मेहमान इधर तैयार हैं, तो सीधा शुरुआत करते हैं डॉक्टर सुधांशु त्रिवेदी से इस चर्चा की। सुधांशु जी, आचार्य जी आपके पास आ गए हैं, अब इसको इधर लें या उधर लें, लेकिन डरो मत, और प्रधानमंत्री कह रहे हैं भागो मत।
देखिए आचार्य जी हमारे पास नहीं, आचार्य जी राम के पास आ गए थे और जिन लोगों को राम से अदावत थी उन लोगों के दिल में जो हिकारत थी इनके लिए, वो उनकी सियासत में सामने आ गई।
ठीक,
अब मैं बताता हूं, देखिए ये जो निर्णय हुआ अमेठी Raebareli का, एकदम Rahul gandhi बोलते थे ना मोदी जी के लिए खराब शब्दों में कि वो मेरे सामने थर-थर कांपते हैं। अरे भैया, स्मृति ईरानी के सामने थर-थर कांपने लगे, उनसे लड़ने की हिम्मत न कर पाए, स्मृति ईरानी से कहते मोदी जी से लड़ेंगे। मतलब गजब का तर्क देते थे वो। और मैं बताना चाहता हूं, एक और बात साफ हो गई। Rahul gandhi जी एक और बात बोलते थे, दूध का दूध पानी का पानी हो जाएगा। और अब जो कुछ congress ने निर्णय लिया उसमें दूध का दूध पानी का पानी, मट्ठे का मट्ठा, रायता का रायता हो गया है। अब एकदम साफ क्या हो गया है, congress के अंदरूनी दृष्टि से देखें, ये दो बड़े निर्णय हुए इतिहास में। पहली बार ऐसा हुआ है अमेठी Raebareli से दो बार ऐसा हुआ है कि गांधी परिवार के लोग चुनाव हारे हैं, मगर हारने के बाद किसी ने सीट नहीं छोड़ी है।
ये पहला मौका है,
यह पहला मौका है जब गांधी परिवार के किसी व्यक्ति ने हारने के बाद सीट छोड़ी। और दूसरी बात, गांधी परिवार का कोई भी व्यक्ति यदि राजनीति में आया है तो उसके बाद जो अगला चुनाव हुआ है उसने चुनाव जरूर लड़ा है। प्रियंका गांधी गांधी परिवार की पहली व्यक्ति हैं जो राजनीति में आई, मगर अगले चुनाव में वो चुनाव नहीं लड़ी। जिन्होंने नारा दिया था लड़की हूं लड़ सकती हूं, अब उनके परिवार ने कह दिया तुम लड़की हो इसलिए नहीं लड़ सकती हो, वो लड़का है इसलिए लड़ सकता है। और Rahul gandhi जी ने भी एक तीर से दो शिकार किए। पहले तो अपनी बहन जी को लड़ने से रोकने में सफल हो गए, अपने लिए सेफ कॉन्स्टिट्यूएंसी लेके मम्मी की कॉन्स्टिट्यूएंसी में चले गए, हमारी बहन जी से डर गए, स्मृति ईरानी जी से। तो मैं सिर्फ एक बात कहना चाहता हूं, जो ये दावे कर रहे हैं ना congress की सरकार बन रही है, bjp की 180 सीटों से कम आएंगी, अगर इसमें रत्ती भर भी दम होता तो Rahul gandhi अमेठी छोड़ के नहीं जाते।
पॉइंट आपकी बात के अंदर है।
रत्ती। और मैं एक बात और कह रहा हूं, आज नामांकन के लिए सोनिया जी गई थी, ये Raebareli वो जहां 2009 में सोनिया जी 5 लाख से अधिक वोटों से जीती थी।
जी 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 जी,
अगर इनको हिम्मत होती तो क्या था, सोनिया जी जाती, जैसे राज्यसभा में नॉमिनेशन किया उसका जीत गए। अगर वो प्रभाव होता तो सोनिया जी Raebareli में नामांकन करती और जीत जाती।
ये पॉइंट आपकी बातों में,
और अगर समाजवादी पार्टी में अखिलेश भैया कन्नौज जैसी सीट अपने परिवार के भैया को जिता नहीं सकते। सपा वालों ने कहा कि जब तक अखिलेश जी आप खुद नहीं लड़ेंगे तब तक कन्नौज नहीं जीत पाएंगे।
वो कम से कम लड़ तो रहे हैं, राहुल जी तो लड़ भी नहीं रहे हैं।
यानी आप कन्नौज की सीट जो अपने परिवार को नहीं जिता सकते, अमेठी की सीट खुद नहीं जीत सकते, वो कहते सारा भारत जीत लेंगे।
लेकिन ठीक है, मैं अब, अब विवेक के पास आता हूं। विवेक, आपने तो आपने बोला देखिए लगातार आप दो तीन दिन से बोल रहे थे देखिए क्या होगा, ये बहुत बड़ी स्ट्रैटेजी है, लेकिन ये स्ट्रैटेजी तो कहीं नहीं दिखी।
जी।
ये तो ऐसा दिखा कि मतलब कोई कुल्हाड़ी पे पैर मार दे जैसे अपना।
नहीं, ऐसा नहीं है। अब मैं सबसे पहली शुरुआत तो करूंगा कि देखिए पूरा वक्तव्य गांधी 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 और गांधी पे रहा। इतना प्रभाव है गांधी परिवार का आज भी कि मारे डर के हमारे प्रवक्ता जो भारतीय जनता पार्टी के हैं सिर्फ गांधी गांधी और गांधी पे बोले हैं। बृजभूषण शरण सिंह पे भी बोल दीजिए, जिसके लड़के को दिया है आपने टिकट, और किस डर में दिया है? डरो नहीं, प्रधानमंत्री ने कहा है, लेकिन खुद डर रहे हैं। और किससे डर रहे हैं? बृजभूषण शरण सिंह से। कौन है बृजभूषण शरण सिंह, जिसकी वजह से इस देश की लड़कियों ने जंतर मंतर के ऊपर बैठ करके उत्पीड़न के आरोप लगाए थे, मारे डर के उसके लड़के को टिकट दिया है। रेवन्ना कौन है साउथ, साउथ दक्षिण भारत का? ये वो आदमी है जो भागा हुआ है और प्रधानमंत्री खड़े होकर के फोटो खिंचवाते थे। डरो मत, इनसे मत डरो, बाहुबलियों से मत डरो, जो लड़कियों का उत्पीड़न करते हैं मत डरो और मत दो इनको टिकट। तब आप अधिकारी हो कि आप आरोप लगाइए कि Rahul gandhi कहां से लड़ेंगे और कहां से नहीं लड़ेंगे। अपने गिरबान में झांकिए।
अच्छा, आपकी राय क्या है? आपकी राय क्या है?
अब जवाब दे दूं इनको डरने का,
वायनाड, एक सेकंड एक सेकंड एक सेकंड, वायनाड Rahul gandhi जीत रहे हैं?
जी, अब आप आ जाते हैं वायनाड के ऊपर।
नहीं नहीं, ये सवाल का जवाब दीजिए।
बिल्कुल एक्यूरेट जवाब दूंगा।
हाँ, जीत रहे हैं वायनाड
मैं एक वामपंथी हूं, सुन लीजिए, पूरा सुन लीजिए, सुनना
बड़ा कठिन पूछ लिया।
जी।
सीखिए, हंसने की जरूरत नहीं है सर।
नहीं बोलिए, नहीं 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 नहीं, देखिए
बृजभूषण शरण सिंह का लड़का लड़के को लड़वा रहे हो तो
अरे
जो विषय है उसी पे।
यह हंसने की हंसने की जगह
वायनाड का जवाब दो भाई, मैं जवाब दूंगा,
अच्छा, अब अब आप आप अपनी
नहीं है, मत हंसिए, शर्मिंदा होइए, थोड़ा
अब जवाब दूंगा। काहे काहे
ओके,
थोड़ा
परेशान है, अभी जवाब दूंगा
नहीं देखिए,
शर्मिंदा होइए।
भाई, इतना चिल्लावे की
अब अब आप अब आप
नहीं, मैं
जरूरत
वक्त जाया कर रहे हैं,
मैं तैयार हूं,
नहीं भैया।
अब वक्त जाया कर रहे हैं।
ठीक जी, बिल्कुल
जो पॉइंट है, क्या वायनाड से Rahul gandhi जीतेंगे, हाँ या ना? भाई बताना चाहिए ना, गठबंधन में आपके हाँ या ना?
जी जी, बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। अब आप सुन लीजिए, सीधी सी बात है, मैं एक वामपंथी हूं, एक कम्युनिस्ट हूं, कॉमरेड एनी राजा का समर्थक हूं,
मैं माइक लेके आता हूं जी।
हाँ,
ठीक। और जब वहां पे चुनाव हुआ, कम्युनिस्टों ने कॉमरेड एनी राजा के लिए कैनवसिंग करी।
अरे राहुल जीतेंगे नहीं जीतेंगे?
अरे सुन लीजिए ना सर, लेकिन 70 साल का जो इतिहास वामपंथियों का रहा है congress के साथ, केरल में हम उनसे लड़ते जरूर रहे हैं, केंद्र में हमने उनको समर्थन देकर के सरकार बनाया है, वो रिजल्ट आएगा।
अरे राहुल जीतेंगे कि नहीं जीतेंगे?
Raebareli जीत रहे हैं, Raebareli जीत रहे हैं, Raebareli जीतेंगे, वायनाड का
मतलब वायनाड हार रहे हैं आपको लग रहा है? वायनाड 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 वायनाड
डरो मत विवेक
रिजल्ट बताएगा।
वायनाड का
श्रीवास्तव, डरो मत, बता दो ना वायनाड में क्या होगा। अब
ये
बता दिया उन्होंने, बता दिया।
मैं इनको बताने दे,
आचार्य जी, आचार्य जी
ये सवाल ही जी।
अब एक गंभीर बात पे बता।
एक सेकंड, आचार्य जी के पास आता हूं मैं। आचार्य जी देखिए, सबसे पहले तो आपका जोरदार तालियों से एक बार फिर अभिनंदन है कि ऐसा आपके समर्थक कह रहे हैं, देश की पब्लिक कह रही है कि अब आप राइट जगह में आ गए हैं, राइट जगह पे आ गए हैं। लेकिन पॉइंट ये है मेरा जी
नहीं, राइट नहीं, एक लाइन बोल दूं। महाभारत में एक ही आचार्य विदुर जो थे कौरवों के पक्ष में खड़े थे, उसके बाद भी कौरव हार गए थे। अब तो इकलौते धर्माचार्य भी इधर आ गए हैं, तो अब पराजय तय है उनके।
जी आचार्य जी, ये ये कौन एडवाइस कर रहा है राहुल जी को? ये आपकी तो आज सुबह सुबह दो तीन नेताओं से congress की बात हुई होगी, तो किसने एडवाइस करा ये इस तरह की रणनीति करो?
आप चाहते हो वो congress के नेता भी congress से बाहर कर दिए जाएं? आप चाहते क्या हैं?
मैं क्या चाहूंगा, congress में ही काफी लोग बहुत कुछ चाह रहे हैं लग रहा है।
देखिए, मुझे लगता है कि Rahul Gandhi जी को अमेठी लड़ना चाहिए था, क्योंकि Rahul Gandhi एक ऐसे नेता हैं जो congress के सर्वमान्य नेता के रूप में उभरे हैं और पिछले 14-15 सालों से उनका एक छत्र राज congress में है, उन्हीं के फैसले हैं। और जब सेनापति, जब राजा युद्ध से बाहर जाता है तो फिर सैनिकों का मनोबल टूट जाता है। तो Rahul Gandhi अगर अमेठी से लड़ते तो ये मैसेज जाता है कि वाकई Rahul Gandhi डरते नहीं हैं। लेकिन Rahul Gandhi बिल्कुल सबसे ये कह रहे थे कि डरो मत, बल्कि congress की वर्किंग कमेटी में जब उनका भाषण हुआ तो उन्होंने congress के तमाम नेताओं से कहा कि डरो मत।
डरो मत
जब उदयपुर चिंतन शिविर हुआ, मैं पॉलिटिकल अफेयर्स कमेटी का मेंबर था, मैं भी उस कमेटी में था, तो राहुल जी ने उसमें भी कहा कि डरो मत।
जी,
उन्होंने पब्लिक मीटिंग में भी कहा कि डरो मत।
अब क्या हुआ फिर?
उन्होंने मीडिया के लोगों को कहा कि डरो मत, लेकिन यहाँ कह रहे हैं अमेठी से लड़ो मत।
जी जी
ये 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 पॉलिटिक्स जो है,
ठीक है ठीक है, एक सेकेंड। और इनका क्या रोल है? ये लेफ्ट वाले, ये ये congress को congress को आबाद
ये स्ट्रेटजी है, केरल में लड़ते हैं, दिल्ली में चिल्लाते हैं आगे हमारे ऊपर, गजब है।
नहीं नहीं, ये congress को आबाद करनी है के लिए है लेफ्ट वाले, या congress को बर्बाद करने के लिए है ये?
नहीं, लेफ्ट किसी को बर्बाद नहीं करता है, क्योंकि हाँ लेफ्ट, हाँ लेफ्ट जिसे देख लेता है
पहुंचने मात्र से बर्बाद हो जाए।
जी, लेफ्ट जिसे देख लेते हैं
वो स्वयं बर्बाद हो जाता है। हाँ, लेकिन विवेक श्रीवास्तव जी की मैं ईमानदारी का बहुत इनका आदर करता हूँ कि इन्होंने साफ कह दिया कि हम वायनाड में Rahul Gandhi को हराएंगे और अमेठी में Rahul Gandhi के गीत गाएंगे। <laughs> नहीं, Raebareli में, Raebareli में।
अभी Raebareli में
तो सवाल इस बात का है कि ऐसे ऐसे सच बोलने वाले इंसान का स्वागत करना चाहिए
वैसे
जी,
जिन्होंने कम से कम ये नहीं कहा कि हम वायनाड में अगर मगर लेकिन बट करेंगे, साफ कह दिया कि हम वायनाड में Rahul Gandhi के खिलाफ हैं। मगर मैं एक इंपॉर्टेंट बात कहना चाहता हूँ अमीश, अमीश बात यह है कि ये भारत है और ये भारत शौर्य की पूजा करता है, पराक्रम के प्रति नमन करता है, पराक्रम को प्रणाम करता है।
ये जी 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 जी।
ये भारत है जहां ये शिवाजी का भारत है, छत्रपति शिवाजी महाराज का सर्वस्व निछावर हो गया, लेकिन औरंगजेब को सजदा नहीं किया।
जी,
ये महाराणा प्रताप का भारत है, ये महाराणा प्रताप की भूमि है।
ये महाराणा प्रताप की भूमि है जहां उन्होंने घास की रोटी खाना स्वीकार किया, लेकिन अकबर के आगे सर झुकाना स्वीकार नहीं किया। तो ये जो भारत है, ये जो भारत की जनता है, ये योद्धा को चुनती है। और आज Rahul Gandhi जी ने जो फैसला लिया है उससे ये मैसेज गया है कि Rahul Gandhi अब योद्धा नहीं रहे हैं, नहीं रहे।
योद्धा नहीं रहे हैं। ठीक है राजकुमार, मैं मैं आ रहा हूं, मैं राजकुमार भाटी
वैसे जब आचार्य जी congress में थे तो इन्होंने एक वर्ड यूज किया था गुस्से में आके वामपंथियों के लिए कि जब से वामपंथी वेताल आकर congress के सर पर बैठ गए तब से congress नीचे जाती चली जाए।
जी जी ठीक है, लेकिन राजकुमार भाटी, आप भी एक आप भी एक पॉलिटिकल पार्टी के नुमाइंदे हैं, रणनीतियां बनती हैं, बिगड़ती हैं, ये एक part and parcel of life है। अखिलेश जी भी कन्नौज से लड़ रहे हैं, लेकिन क्या आपको लगता है कि पीठ दिखाना, क्या आपको लगता है कि खराब स्ट्रैटेजी है और इसका नुकसान congress को होगा और पूरे इंडिया अलायंस को होगा?
मैंने सुधांशु त्रिवेदी जी को बहुत ही गौर से सुना, इनके दुख भी अपरंपार हैं। Rahul Gandhi अमेठी से नहीं लड़ रहे हैं तो ये दुखी हैं, अखिलेश यादव कन्नौज से लड़ रहे हैं तो, तो ये दुखी हैं।
आज तो मुद्दा ये था।
अगर लड़ रहे हैं तो दुखी, नहीं लड़ रहे हैं तो दुखी। देखिए, अगर रणनीति के तहत कोई पार्ट, कोई नेता सीट बदल लेता है, हमारे बराबर की सीट है गाजियाबाद, जनरल वीके सिंह रिकॉर्ड वोटों से जीते थे, इस बार नहीं लड़ रहे तो क्या कहें, डर गए जनरल? जो सेना अध्यक्ष रहे वो डर गए, भाग गए। ये रणनीति होती है। दूसरी बात, आचार्य जी कह रहे हैं महाराणा प्रताप ने घास की रोटी खाई थी, मुझे बहुत अच्छा लगा, लेकिन खुद आचार्य जी पार्टी बदल गए। जब bjp सरकार तानाशाही का डंडा दिखा रही है, जो जो bjp की सरकार के खिलाफ बोलता है उसके घर ईडी भेज दी जाती है, इनकम टैक्स भेज दिया जाता है, सीबीआई भेज दी जाती है, तरह तरह से प्रताड़ित किया जा रहा है, लोगों को जेल में डाला जा रहा है, दो दो मुख्यमंत्री जेल में हैं।
नहीं, बोलने दो उनको, बोलने दो, करने दो हमले।
ऐसे समय में अगर तानाशाही के खिलाफ खुल के अगर बोल रहे हैं तो Rahul Gandhi बोल रहे हैं, अखिलेश यादव बोल रहे हैं। उन्हें किसी भी तरीके से डरपोक कहना या कायर कहना यह बहादुरी का अपमान है। और अगर पार्टी बदली है डर के तो आचार्य जी ने बदली है। आचार्य जवाब दें कि संकट के समय में पार्टी मां की तरह होती है, पार्टी के साथ चुनाव के दौरान धोखा कर देना, आप बदलते पहले सामान्य परिस्थितियों में बदल लेते, लेकिन संकट के समय अपने नेता को धोखा देना, अपनी पार्टी को धोखा देना।
ओके, अच्छा ठीक है, ठीक है, ठीक है, यू मेड योर पॉइंट. ठीक है, आचार्य आचार्य जी
पहली बात, राजकुमार भाटी जी को अपना ज्ञान वर्धन करना चाहिए। मैंने पार्टी नहीं छोड़ी, पार्टी ने मुझे निष्कासित किया, निष्कासित किया।
पॉइंट।
और और सुनो राजकुमार भाटी जी, मैं छात्र जीवन से राजीव गांधी जी से जब मिला था तो मैंने एक संकल्प लिया था और मैंने वचन दिया था राजीव गांधी को कि मैं जब तक जीऊंगा तब तक congress नहीं छोड़ूंगा। मैंने वो वचन निभाया, जबकि congress पार्टी ऐसे फैसले कर रही थी जो मुझे बहुत बुरे लगते थे। मैंने कई बार मन बनाया कि मैं इस पार्टी को छोड़ दूं, लेकिन मैं छोड़ नहीं पाया। जो काम मैं नहीं कर पाया वो Rahul Gandhi जी के कुछ बेतालों ने कर दिया और मेरे सिर पर एक जो बोझ था वो हटा दिया। और मेरा गुनाह क्या था? मैं अयोध्या गया, और आपके ही शो में विवेक, आपके आपके शो में विवेक विवेक
विवेक विवेक नहीं नहीं, अब अब शांत शांत, जवाब सुनना पड़ेगा, जवाब सुनना पड़ेगा।
पार्टी ने मना नहीं किया था अयोध्या जाने के लिए, पार्टी ने मना नहीं किया
श्रीवास्तव जी से मेरा झगड़ा हुआ, आपके शो में विवेक श्रीवास्तव जी से झगड़ा हुआ और विवेक श्रीवास्तव जी ने मुझसे कहा था, और विवेक और
वो पार्टी लाइन के खिलाफ आप गए थे। पार्टी का अनुशासन होता है, पार्टी का अनुशासन, आपने अनुशासनहीनता करी, पार्टी का अनुशासन तोड़ा इन्होंने।
नहीं, क्या क्या राम के दरबार में जाना पार्टी का अनुशासन है? क्या बोल रहे हैं आप? राम के दरबार में ना जाना पार्टी का अनुशासन है?
पार्टी ने एक लाइन दी थी, पार्टी ने एक लाइन दी थी।
पार्टी ने कोई व्हिप जारी की थी, दिखाइए पार्टी का रिटर्न आदेश।
नहीं, एक एक सेकंड, एक सेकंड, आपने आपने आप, मेरा निवेदन है। ओके आचार्य जी,
इनकी तो लाइनें नहीं पता, केरल में कुछ और लाइन, दिल्ली में कुछ और लाइन है, और पार्टी लाइन पे आके ज्ञान दे रहे हैं।
ओके ओके आचार्य जी, आचार्य जी,
विवेक श्रीवास्तव जी ने, याद करिएगा वो शो आपका, इन्होंने कहा था कि आचार्य प्रमोद कृष्णम आप राम मंदिर की प्राण प्रतिष्ठा में मत जाइए।
मेरे को याद है बिल्कुल बिल्कुल बोला था।
मैंने कहा था, इन्होंने कहा था कि आपके खिलाफ कार्रवाई होगी और होनी चाहिए। मैंने कहा था अगर राम मंदिर जाना गुनाह है तो मैं ये गुनाह एक बार नहीं सौ बार करूंगा। और मैं गया, मैं गया और मैं जाऊंगा। भारत की राष्ट्रपति भी भगवान राम के आगे नतमस्तक होती है, तो क्या उनके खिलाफ भी आप कार्रवाई करेंगे? यह हमारा गौरव का विषय है, यह हमारा गौरव का
आप शंकराचार्य के निर्देश के विरोध
एक
विषय,
विरोध में गए।
सेकंड, एक सेकंड विवेक जी, विवेक जी तीस सेकंड।
यह हमारा गौरव का विषय।
नहीं नहीं, एक मिनट, आप शंकराचार्य के निर्देश के विरोध में गए, आपने शंकराचार्यों का विरोध किया, मानते हैं इस बात को, मात्र छदम राजनीति के लिए।
चलो शंकराचार्य ने भी बाद में बोल दिया था कि ठीक है ये। ओके ओके ओके,
विवेक श्रीवास्तव जी, पहली बात तो ये, मुझसे लड़ क्यों रहे हो,
नहीं, मैं आपसे नहीं लड़ रहा, मैं आपसे सिर्फ ये कह रहा हूं,
मुझसे लड़ क्यों रहे हो?
आप तो नास्तिक हो,
नहीं, पार्टी का एक अनुशासन
आप तो नास्तिक
नहीं
होता है।
हो।
जब जब congress पार्टी और इंडिया गठबंधन के घटक दलों ने एक फैसला लिया तो आप उसके खिलाफ क्यों गए?
अमीश देवगन जी, मजेदार बात यह है,
अच्छा एक, एक तीस तीस सेकंड, तीस सेकंड दीजिए।
अमीश देवगन अमीश देवगन अमीश देवगन, मजेदार बात यह है कि ना तो विवेक श्रीवास्तव जी की श्रद्धा शंकराचार्य में है, ना राम में है, ना अयोध्या में है और ना congress में है, और ये मुझ पे हमला कर रहे हैं, ये मुझ पे हमला कर रहे हैं, ये मुझ पे हमला कर रहे हैं।
दीवाना मतलब बेगानी शादी में अब्दुल्ला दीवाना।
अब मैं सीरियस एक एक बात कहना चाहता हूं।
जी
मुझे लगता है अभी राजकुमार भाटी जी ने जो बात कही तो मैंने उस, उनकी बात का जवाब दिया कि मैंने आज तक, और सुधांशु जी बैठे हैं, मुझे congress पार्टी ने छह साल के लिए निष्कासित किया।
जी जी
क्यों किया? मैंने तीन बातें उठाई। पहली बार मैंने कहा कि भाई congress की कमान प्रियंका गांधी जी को सौंप दी जाए, पहला गुना। दूसरा मैंने कहा राजस्थान की कमान सचिन पायलट को सौंप दी जाए, दूसरा गुना। और तीसरा सबसे बड़ा गुना हो गया कि मैं मैंने कहा कि राम मंदिर की प्राण प्रतिष्ठा का विरोध मत करो, राम मंदिर जाना, अयोध्या जाना, ये हमारा अधिकार भी है और ये हमारे लिए ठीक रहेगा।
जी।
तो क्या इन तीन गुनाहों के लिए मुझे पार्टी से निकाला गया? तो आज मैं कहना चाहता हूं, आज मैं कहना चाहता हूं अमीश देवगन, आज मैं कहना चाहता हूं कि मुझे congress पार्टी के नेतृत्व ने अपने पार्टी से निकाला है, लेकिन मैं आज देश के दिलों में राज करने के लिए देश के दिलों में बैठा हूं।
नहीं, अब आपकी बारी नहीं है। जी। जी, लेकिन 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 पाशा साहब, अभी तक आप चर्चा में नहीं आए हैं, मैं आपको लेकर आना चाहता हूं।
मुझे देश ने अपनाया।
क्या आपको लगता है पाशा साहब, ये रणनीति जिसने भी बनाई वो सवालों के घेरे में प्रोफेसर साहब, और आप बहुत लर्नेड आदमी है इसलिए मैं आपसे सवाल पूछ रहा हूं, आपने कई चुनाव लड़े लड़वाए, क्या आपको लगता नहीं है कि ये पॉलिटिकल डिबैकल करा है congress पार्टी ने, एक बहुत बड़ी गलती है, और ये सिर्फ मैं नहीं कह रहा, कई पॉलिटिकल पंडित ये बात मान रहे हैं।
सबसे पहले तो मैं सुधांशु जी ने शुरू में ये बात कही थी जब आपने कहा था कि आचार्य जी हमारे सुधांशु जी के पास आ गए, उन्होंने ये कहा था, उन नहीं पास आ गए, तो इन्होंने कहा सुधांशु जी ने कि मेरे पास नहीं आए हैं, वो राम के पास आए हैं।
मैंने बोला राइट में आ गए, मैंने नहीं बोला सुधांशु जी के पास आ गए।
मैं एक सवाल करना चाहता हूं बहुत ही विनम्र पूर्वक, बहुत मैं इज्जत करता हूं आचार्य जी का, कि आप राम के पास आ गए, इससे पहले कहाँ थे आप? क्या रावण के पास थे आप? क्या इससे पहले आप रावण के पास थे? क्लैरिफाई करेंगे आचार्य जी ही क्लैरिफाई करेंगे। दूसरी बात यह कि आप जिस चीज़ को कह रहे हैं कि ब्लंडर किया है, पॉलिटिकल ब्लंडर, किस चीज़ की तरफ इशारा कर रहे हैं आप?
जी।
Rahul gandhi का Raebareli से लड़ना यह पॉलिटिकल ब्लंडर है क्या? हर पार्टी की अपनी स्ट्रेटजी होती है, अपनी रणनीति होती है, और Rahul gandhi ने, congress ने congress ने ये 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 अधिकार है congress को कि वो तय करे कि कौन सा कैंडिडेट कहां से लड़ेगा, और ये रणनीति का हिस्सा है।
अमेठी छोड़ना, अमेठी छोड़ना नहीं, अधिकार तो सबको है।
Rahul gandhi ने और congress ने दोनों हाथों में लड्डू रखा है, एक तरफ साउथ को साध रहे हैं, दक्षिण को, और दूसरी तरफ नॉर्थ को साध रहे हैं।
ये लड्डू हैं, ये
और आप देखेंगे कि इस रणनीति का बहुत ही बेहतर परिणाम सामने आपके आएगा।
साउथ वालों में तो पलीता लगा रहे हैं आपके बगल में खड़े होकर, साउथ में तो पलीता आपके बगल में लगा रहे हैं ये खड़े होकर।
दूसरी चीज दूसरी चीज ये दूसरी चीज ये दूसरी चीज ये बताऊं मैं आपको, दूसरी चीज आपको मैं बताऊं कि आज यही मुद्दा है भारतीय जनता पार्टी के पास कि राहुल जी कहां से लड़ेंगे और कहां से नहीं लड़ेंगे।
जी
मुद्दा होना चाहिए जो विकास है देश का, लेकिन एक ही मुद्दा है।
ठीक है प्रोफेसर पाशा जी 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 एक लाइन में बिल्कुल।
एक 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 सेंटेंस और मैं कहना चाहता हूं, भारतीय जनता पार्टी के पास सिर्फ एक मुद्दा है इस इलेक्शन में, और मुद्दा है संविधान को बदलना। इसलिए 400 पार का नारा है, सिर्फ 400 पार का नारा ही संविधान को बदलवा सकता है।
सुधांशु त्रिवेदी जी ठीक है, सुधांशु त्रिवेदी के पाशा साहब की बात का जवाब ओके
इसलिए वो संविधान को बदलने की ओर, आरक्षण को खत्म करने की ओर इस देश को ले जाना चाहती है भारतीय जनता पार्टी। एक ही मुद्दा है, सारे मुद्दों से भटका रही है, रोजगार पर बात नहीं करेगी।
ओके सुधांशु त्रिवेदी ओके पाशा जी आप, आपने आपने
पहले कहते दस लाख देंगे, फिर जब नीतीश कुमार जी का सरकार बनाए कहे बीस लाख देंगे, अब कह रहे हैं एक करोड़ देंगे। एक्चुअली में जानते क्या है वो, ये इनके मन का भाव ये नहीं है, इनके मन के भाव में एक शब्द छुप गया है। दस लाख देंगे नहीं, दस लाख में देंगे, फिर रेट बढ़ गया बीस लाख में देंगे, फिर रेट हो गया एक करोड़ में देंगे, जमीन अरमीन सब गिरवी करवा लेंगे। अब मैं इनको जवाब देना चाहता हूं आरक्षण पे।
हमने पांच लाख रोजगार
ये ये गलत है, ये
अब सर, अब मैं
सत्रह महीने में
ये ये
टर्न पे बोलिए
दिखाए,
गलत है, ये गलत है।
सर, ये मैंने आपके में नहीं बोला,
देकर दिखाए।
आपने आपने तीन साढ़े
मैंने आपके में नहीं
आप
तीन मिनट बोला
बोला,
झूठ बोल रहे हैं ना,
नहीं,
मैंने आपके में नहीं
आप
पर जवाब सुने,
बोला।
गलत बयानी से काम ले रहे हैं।
आप आगे अपनी टर्न पे बोलिए।
अरे मैं आप प्रोफेसर हैं साहब, बताइए 11-12 करोड़ की आबादी का राज्य एक करोड़ सरकारी नौकरी दे सकता है।
आंकड़े सही रखिए, सही आंकड़े सामने रखिए। आप आप नहीं चाहते कि एक करोड़ लोगों को रोजगार दिया जाए, आप उसका विरोध करना चाहते हैं, आंकड़ों का खेल खेल कर विरोध करना चाहते हैं।
सुनिए, मैं एक, एक मिनट एक बात कहता हूं, तेजस्वी यादव नवी पास हैं, सुनिए, तेजस्वी
एक पाशा साहब, पाशा साहब
एक करोड़ जनता को रोजगार हासिल करने का हक नहीं है क्या?
यादव नवी पास हैं, आप प्रोफेसर हैं, आप कहिए 11-12 करोड़ की आबादी के राज्य में एक करोड़ सरकारी नौकरी हो सकती है क्या?
बिल्कुल दिया जा सकता है। इच्छा शक्ति होनी चाहिए, इच्छा शक्ति होनी चाहिए, इच्छा शक्ति होनी चाहिए।
असंभव सी बात करते हैं आप, झूठ बोलने के। इच्छा शक्ति कहां से कितनी नौकरी हो जाएंगी, बेकार की बात किया जा रहा है।
एक करोड़ आबादी को रोजगार दिया जा सकता है, इच्छा शक्ति होनी चाहिए,
इच्छा शक्ति, इच्छा शक्ति ये है, ये देखिए, ये हो
जी जी एक सेकेंड, एक सेकेंड,
इच्छा शक्ति होनी चाहिए।
इच्छा शक्ति ये होनी चाहिए कि प्रोफेसर को नवी क्लास वाले के सामने नतमस्तक हो जाना चाहिए, उसने जो मुंह से निकल गया वो ब्रह्म वाक्य है। ये आरक्षण खत्म करने का आरोप लगा रहे हैं, आरक्षण खत्म कर चुके हैं।
जामिया मिलिया इस्लामिया में एससी एसटी ओबीसी का सारा आरक्षण समाप्त कर दिया गया और पूरा एक मुश्त मुसलमानों को दे दिया गया। अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी में एससी एसटी ओबीसी का सारा आरक्षण समाप्त कर दिया गया और 50 परसेंट पूरा आरक्षण मुसलमानों को दे दिया गया।
झूठ झूठ है, झूठ है, झूठ। आप झूठ बोल रहे हैं, ये झूठ बोल रहे हैं, झूठ बोल रहे हैं।
झूठ क्या बोल रहे हैं आप? प्रोफेसर हो गए इस तरह का झूठ बोलेंगे?
पचास परसेंट
सुधांशु
भारत का एक राज्य था जहां एससी एसटी ओबीसी को कोई प्रतिनिधित्व नहीं था, वो था कश्मीर, धारा 370 से पहले। इस प्रीटेक्स्ट पे कि वो मुस्लिम डोमिनेटेड राज्य है, आपने आरक्षण नहीं दिया था, हमने दिया।
पॉइंट
आज पश्चिम बंगाल की सरकार ने पिछले साल इक्यानबे जातियों को ओबीसी में लाए और उसमें पचासी मुसलमान। जब पिछड़े वर्ग ने पूछा कि यह कैसे हो गया, तो जानते क्या बोलते हैं, नहीं नहीं ये कन्वर्ट होने से पहले उस जाति के थे इसलिए इनको उसमें दे दिया। तो पूछा गया इतना कन्वर्जन कैसे हो गया, तो जवाब नहीं दे पाए। आज भी पश्चिम बंगाल की एक सौ इकहत्तर बैकवर्ड जातियों में 120 मुस्लिम है और अभी आपने कर्नाटक में सारे मुसलमानों को ओबीसी में दे दिया।
जी जी जी
तो सुनिए, एससी एसटी ओबीसी के आरक्षण में हम
हिंदू मुस्लिम, हिंदू मुस्लिम, हिंदू मुस्लिम, सिर्फ हिंदू वर्सेस
यही यही
घुसपैठ नहीं होने देंगे, ना
मुस्लिम, मुस्लिम वर्सेस हिंदू,
एजेंडा है,
हमने देश में
मैं आऊं क्या? मैं
यही एजेंडा
कुछ नहीं है इनके पास।
घुसपैठियों को घुसने दिया, ना
है, यही एजेंडा है।
ये हिंदू मुसलमान लड़वाओ और
आरक्षण में घुसपैठियों को
इसलिए
सत्ता में आओ।
घुसने देंगे। हकीकत यह है कि इन्होंने आरक्षण
हिंदू मुस्लिम, हिंदू
इसलिए
खा चुके हैं, इसलिए इनके दिल में
मुस्लिम,
इसलिए
तकलीफ है।
मुसलमान आ
अन्यथा
संविधान बदलना
जाएंगे,
प्रधानमंत्री जी
जरूरी है,
देश पे कब्जा कर लेंगे।
एक नहीं कई बार कह चुके, कहिए कि मुस्लिमों को ओबीसी का आरक्षण नहीं
यही एक रेटोरिक है इनके पास,
इसलिए आज की नजर
देंगे
झूठ झूठ और झूठ।
में संविधान बदलना
और इनकी हैसियत
ठीक है,
जरूरी है।
नहीं है कि बोल दे।
अच्छा एक सेकंड, एक सेकंड, अच्छा एक एक सेकंड, मैं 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 एक सेकंड आपसे भी सवाल पूछ रहा हूं, आपसे भी सवाल पूछ रहा हूं, आपसे भी। क्या आप मुसलमानों को ओबीसी में आरक्षण देंगे, हाँ या ना? अगर इंडिया अलायंस की सरकार बनेगी, हाँ या ना?
ऐसा है, आरक्षण के अपने रूल्स हैं।
जी देंगे कि नहीं देंगे?
आरक्षण किस लिए दी जाती है, किस लिए दिया जाता?
नहीं देंगे कि नहीं देंगे?
सुनिए आप, यस नो में, यस नो में कोई जवाब नहीं होता है।
नहीं नहीं देंगे कि नहीं देंगे? नहीं नहीं क्यों नहीं,
यस नो में जवाब
इसके
क्यों नहीं जवाब होगा?
नहीं होता।
तर्क होता है उसका, देना है तर्क है, नहीं देना है तर्क है।
अच्छा क्या होगा? हाँ तर्क दीजिए, तर्क दीजिए आप, तर्क दीजिए जी, तर्क दीजिए।
तर्क से बात कीजिए आप। आरक्षण क्यों लाया गया? जो पिछड़ा वर्ग है, जो जो नहीं है बराबर, इक्वलिटी लाने के लिए लाया गया था।
ये तो आरक्षण क्यों लाया गया ये सबको पता है सर।
और अगर समाज में इक्वलिटी नहीं है, उस वर्ग को, उस क्लास को, सबको मिलना चाहिए आरक्षण। आप 90,
अरे सुनिए, जो कहता 800 साल हमने इस
सुधांशु शांत, सुधांशु
90 सुधांशु जी
देश पे हुकूमत की, वो
सुधांशु जी शांत,
बताएं,
कहता आरक्षण चाहिए।
सुधांशु जी
सुधांशु जी बताएं, आरएसएस bjp ये बताए कि जो नब्बे सेक्रेटरीज हैं सेंट्रल गवर्नमेंट में, सिर्फ तीन ओबीसी के क्यों हैं, बाकी सारे क्यों हैं?
दुनिया में कोई उदाहरण ऐसा नहीं है।
बाकी सारे क्यों हैं? ब्राह्मण, राजपूत और भूमिहार क्यों है?
ये देखिए, ये राहुल, देखिए मैं,
इसका जवाब भी देश को दीजिए।
मैं जवाब दूं?
ये Rahul Gandhi का वाक्य है। ए, ए, एक सेकेंड, अच्छा ए, ए, नहीं नहीं मैंने मैंने एक
नब्बे में से नब्बे में से सिर्फ तीन ओबीसी के तीन हैं। आपको दर्द नहीं होता? हमें दर्द होता है।
अरे
सवाल
क्यों नब्बे में तीन
पढ़ा लिखा प्रोफेसर
पूछा था।
ओबीसी रहेगा?
फिर नवी क्लास वाली बात कर रहा है।
ओबीसी क्यों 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 ओबीसी में से ओबीसी के तीन ही रहेंगे,
चलिए सुनिए सुनिए, आप जवाब देता हूं, जवाब
दस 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 सेकंड,
एससी एसटी का एक नहीं
बिल्कुल लॉजिक।
दस सेकंड, दस दस सेकंड सुधांशु
होगा,
अब जवाब दस सेकंड में।
दस सेकंड।
माइनॉरिटी।
देखिए साहब, सेक्रेटरी गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का पोस्ट कोई आरजेडी का अध्यक्ष पद नहीं है कि खट्ट से गए और 25 साल में बन गए।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
आपको यूपीएससी में सेलेक्ट होना पड़ता है, टाइम बाउंड प्रमोशन होता है, फिर आप सेक्रेटरी में इंपैनल्ड होते हैं, तब सेक्रेटरी बनते हैं।
खट से खट से खट से जो है,
आज जो भारत सरकार में सेक्रेटरी हैं वो उन्नीस सौ बानबे बैच या उससे पहले के हैं, यानी 92, 81, 90, 89, 88 बैच के लोग सेक्रेटरी हैं।
यस,
ये बताइए उस समय कितने ओबीसी थे, किसकी सरकार थी, किसके ओबीसी थे, किसकी सरकार थी?
हमने दिया, हमने ओबीसी का रिजर्वेशन लागू किया, हमने लागू किया।
आरजेडी की सरकार आपकी थी। जब आपने दो परसेंट ओबीसी
आपने विश्वनाथ
ठीक है, ठीक है, ठीक है,
नहीं सेलेक्ट किए,
प्रताप
ठीक है, मैं आ रहा हूँ आपके पास।
जब वो सेलेक्ट ही नहीं हुए थे तो सेक्रेटरी कहां से
सिंह की सरकार गिरा दी थी।
ओके ओके
मंडल
बनते?
ओके,
और पढ़े लिखे
कमीशन पर आपने
ये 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 ये
प्रोफेसर होके ये बात कर रहे
मंडल कमीशन
ये
हैं।
को इंप्लीमेंट करने पर विश्वनाथ प्रताप सिंह की सरकार गिरी।
ऑडियंस के सवाल है। आचार्य जी से किसका सवाल है? आचार्य जी से कौन सवाल करना चाहता है?
आचार्य जी ने तो मेरे हिसाब से जो उनको करना चाहिए था उन्होंने अपने हिसाब से किया। वे आपके अपने राम के पास आ गए, बस और क्या चाहिए इंसान को।
जी जी जी, आचार्य जी कुछ कहना चाहते हैं आप इसके ऊपर?
देखिए, पहली बात तो ये कि विपक्ष के पास बहुत अच्छे बड़े बड़े नेता हैं, पाशा साहब भी बड़े नेता हैं, लेकिन अफसोस ये है और विपक्ष के भाग्य की विडंबना ये है अमीश कि सारा का सारा विपक्ष राहुल जी की तरह बातें करने लगा है।
जी।
और अभी जिस तरह की बात हो रही थी, भाई अगर आपको मुसलमानों को आरक्षण देना है तो डंके की चोट पे कहो ना कि देंगे, आप डंके की चोट पे भी नहीं कहते हैं। इसका मतलब है कि आप हिंदुओं को भी बेवकूफ़ बनाते हैं, आप मुसलमानों को भी बेवकूफ़ बना रहे हैं। आप मुसलमानों के भी सगे नहीं हैं, आप ना हिंदू के हैं ना मुसलमान के हैं, आप दुकानदार हैं, अपनी दुकान के हैं। दूसरी बात अमीश, दूसरी बात पाशा साहब ने कहा कि अब तक आप कहाँ थे? भाई मेरे लिए, मेरे लिए मैं मैं बता रहा हूं, मेरे लिए मेरे लिए congress भाजपा, भाजपा congress का सवाल नहीं है, मेरे सामने देश का सवाल है।
उन्होंने बोला कि आप रावण के पास थे क्या अभी तक?
और मैं ऐसा मानता हूं, पाशा साहब मेरी बात को सुनिए गौर से, मैं ऐसा मानता हूं कि सत्ता और सिंहासन छोटे हैं, लेकिन सनातन से समझौता नहीं किया जा सकता। मैं ऐसा मानता हूं और मैंने ऐसा माना जब मैं congress में था, जब मैं congress में था, मेरा झगड़ा सुधांशु जी से भी कई बार हुआ है, मेरा झगड़ा तमाम भाजपा के नेताओं से हुआ था। मैं तब भी ये कहता था कि भगवान राम और राष्ट्र, दो बातों पर समझौता नहीं किया जा सकता। मैंने विपक्ष को समझाने की कोशिश की, मैंने congress में रह के भी ये बात कही। अगर मैं congress में रह के राम के नाम पे, सनातन के नाम पे, राष्ट्र के नाम पे चुप हो गया होता, तब आपका सवाल जायज था, तब बात ठीक थी। मैंने तब भी मुद्दा उठाया, मैंने कहा congress के नेताओं से कि आप भारतीय जनता पार्टी से लड़ो, भारत से लड़ना बंद करो। मैंने कहा भारतीय, मैंने कहा congress के नेताओं से, ऑन रिकॉर्ड कहा, पब्लिक मीटिंग में कहा, अंदर पॉलिटिकल अफेयर्स कमेटी की मीटिंग में कहा, मैंने ट्वीट्स करके कहा। मैं लगातार ढाई साल से अमीश ये कह रहा था कि आप भाजपा से लड़ो, भारत से मत लड़ो, आप सनातन से मत लड़ो, आप सनातन को खत्म करने की बात करने वालों का साथ मत दो, आप इस congress को महात्मा गांधी के रास्ते से हटा करके मोहम्मद अली जिन्ना के रास्ते पे मत ले जाओ। और मेरी बात को नहीं माना गया, मेरी बात को नहीं माना गया, उसका परिणाम देखना अमीश देवगन, चार जून को फिर एक आवाज गूंजेगी कि मैं नरेंद्र दामोदर दास मोदी तीसरी बार भारत का प्रधानमंत्री बनता हूं।
लेकिन अमित शाह ने, अमित जी जी,
देख लेना।
देख लेना।
राजकुमार भाटी, पॉइंट यह है कि तुष्टिकरण की प्रकाशता यह है कि वोट जिहाद को जस्टिफाई कर रहे हैं आपके नेता और कह रहे हैं ये ज्यादा वोट करने की अपील थी। वोट जिहाद किसको ज्यादा करने की अपील थी? किसको वोट ज्यादा करने की अपील थी? आप कह रहे हो वोट जिहाद करें। हमने ये सुना था कि लव जिहाद होता है, लैंड जिहाद होता है, अब वोट जिहाद। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने बोला करना क्या चाहते हो आप लोग? तुष्टिकरण की एक अलग प्रकाशता है क्या ये?
पहले दो चरण के मतदान के बाद जब रुझान आए कि भारतीय जनता पार्टी का वोटर बाहर नहीं निकला, उसमें उदासीनता है और भारतीय जनता पार्टी इनमें से ज़्यादातर सीटें हार रही है, जिन 190 सीटों पर चुनाव हुआ है, उसके बाद भारतीय जनता पार्टी के नीचे से लेकर ऊपर तक के नेताओं ने हिंदू मुस्लिम हिंदू मुस्लिम करना शुरू कर दिया और इन्हें लगा कि बस एक यही तरीका थोड़ा बहुत बचने का। सुधांशु जी ने आपके शो में सारी बातें गलत बोली हैं, गलत बयानी की है, गलत तथ्य रखे हैं। आपने पूछा ओबीसी में मुस्लिम को आरक्षण देंगे, ओबीसी का आरक्षण लागू हुआ मंडल आयोग की रिपोर्ट स्वीकार होने के बाद। मंडल आयोग की रिपोर्ट में पहले से ही मुसलमानों की 90% जातियां मौजूद हैं।
अच्छा एक सेकंड, आपने बोला नहीं, मैं बिल्कुल आपको मौका दे रहा हूं, आपको मौका दे रहा हूं।
बात तो सुनिए अमीश जी, आप मुद्दे की बात तो सुनिए।
आपने बोला, आपने बोला कि bjp के नेता जब दो राउंड में bjp की हालत खराब हुई, ये आपने बोला ना, तो उसके बाद उन्होंने ये करा और वोट, और नहीं नहीं, लेकिन वोट जिहाद की अपील आपके नेता कर रहे थे, उधर गुमराह नहीं कर रहा, नहीं बोला कि नहीं बोला?
नहीं, आपको मेरी बात सुननी चाहिए। नहीं नहीं, आप उधर गुमराह करोगे, मैं पहले जवाब दे दूं। नहीं नहीं नहीं, पहले जो आपके शो में झूठ बोला गया है,
नहीं फिर आपने मुझे कैसे बोला मैं गुमराह कर रहा था सर?
तो साहब
मैंने मैं
अमीश जी,
तिरानवे की मंडल की लिस्ट में दिखा के जाइएगा नब्बे परसेंट जातियां मुसलमानों की, चुनौती देके कहता हूं। फिर कहे कह रही है कर्नाटक अब हम ऐड करे दे रहे हैं, फिर बंगाल कह रहा हम ऐड करे दे रहे हैं।
ओके ओके राजकुमार भाटी, राजकुमार भाटी, फिर मैं आ रहा हूं और मैं आप सबसे रा, राय लूंगा,
चुनौती देके कहता हूं मुसलमानों
अमीश जी,
वोट जिहाद का मतलब क्या है आप लोगों के लिए?
की नब्बे परसेंट नाइन्टी थ्री की लिस्ट में दिखा के
अमीश जी, ये
ओके
जाइएगा।
ये आप अपने शो के साथ भी अन्याय कर रहे हैं।
नहीं नहीं, आप बोलिए सर, बोलिए बोलिए
मैं जवाब दे रहा हूं।
हाँ दिखाइएगा।
बोलिए, साइलेंस प्लीज।
शेख, सैयद, मुगल, पठान, चार पांच उच्च जातियों को छोड़कर जो मुस्लिम की हैं, उसमें आपके नाई, धोबी, कुम्हार, लुहार, बढ़ई, सारे सारी जातियां।
अच्छा ये मुसलमानों में होते हैं, मुसलमान में जाति होती है सर, मुसलमान में जाति होती है, पहले बोल दीजिए सर, मुसलमान में जाति होती है।
आप क्यों, मैं तो नहीं चिल्लाया, मैं आपके बीच में नहीं चिल्लाया, मैं आपके बीच में नहीं चिल्लाया, मैं मुद्दे की बात कह रहा हूं।
एक एक करके राजकुमार भाटी की बारी है, तीस सेकेंड।
मैं बिल्कुल शांत खड़ा था,
अच्छा बोलिए बोलिए,
पाशा साहब, पाशा साहब, पाशा साहब,
ये पसमानदा मुसलमान है कौन जिसकी बात आप कर रहे हैं?
ये लगातार झूठ बोल रहे थे, मैं चुप खड़ा था।
अरे पाशा साहब सुन, इनको आप चुप कराइए।
ये पसमानदा मुसलमान आप जानते नहीं कास्ट है वहां।
नाई, धोबी, लुहार, बढ़ई सब ओबीसी में आते हैं, सबको आरक्षण है, मंडल में पहले से ही आरक्षण है।
पाशा साहब शांत।
दूसरी बात, इन्होंने कहा अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी में छीन लिया, जामिया में छीन लिया। जो हमारे अल्पसंख्यक संस्थान है, चाहे जैनियों के हैं, चाहे सिखों के हैं, चाहे पारसियों के हैं, सब में उनमें आरक्षण की व्यवस्था नहीं है। ये गलत बयानी करते हैं केवल हिंदू मुस्लिम भड़काने के लिए। तो ये आप आप पूछिए क्या सवाल पूछना
अच्छा वोट जिहाद क्या था? वोट जिहाद क्या था?
एक मिनट में
है?
वो एक
सारी बात का जवाब दूंगा।
अब वोट जिहाद पे मैं आता हूं।
एक लाइन, वोट जिहाद क्या था? वोट जिहाद क्या था?
वोट जिहाद में जो उस बेटी ने बोला, हालांकि इसका मैसेज कई लोगों में गलत जाता है, लेकिन उसने क्या गलत बोला? उसने कहा हमें क्या कहा था उसने, शांति के साथ, शांति के लिए क्या,
हाँ
शांति के साथ
खामोशी,
शांति, जिहाद में शांति है।
चुपचाप जाकर, मैं बता दूं क्या बोला था, शांति के साथ चुपचाप जाकर वोट का जिहाद कर देना।
खामोशी के साथ वोट जिहाद करना है, ठीक है।
हाँ
जिहाद का आप डिक्शनरी निकालो, अर्थ पढ़ो।
जिहाद अच्छा वर्ड है ना।
जिहाद का अर्थ होता है न्याय के लिए लड़ना, न्याय के लिए, धर्म के
अब आधे
जिहाद अच्छा स्ट्रगल बहुत अच्छा वर्ड है, ठीक है सर।
लिए। महाभारत की लड़ाई भी जिहाद थी, राम रावण की लड़ाई भी जिहाद थी, राम ने भी जिहाद किया था, हाँ,
राम का नाम लो सर, सर राम मतलब राम का नाम लो सर।
ज्यादा बोल रहे हैं भैया।
रावण के खिलाफ।
अरे भैया लिमिट होती है।
नहीं नहीं, आप आप पढ़े लिखे आदमी हैं, आप अरे अरे शब्द आप
अरे जिहाद शब्द कहां राम के समय में आया? अरे लिमिट होती है भाई आपको
नहीं नहीं ये
आप
बोलने की।
ये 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 नहीं,
महाभारत रामायण में जिहाद दिया रहे। अरे तुष्टीकरण की पराकाष्ठा की हद है ये कि रामायण और महाभारत को जिहाद से
तुष्टि तुष्टिकरण
एक सेकंड एक सेकंड एक
जोड़े दे रहे हैं।
शब्द था जब,
सेकंड एक सेकंड जवाब
लिमिट होती है बदतमीजी की है।
तुष्टिकरण शब्द था उस समय।
नहीं नहीं ये ये नहीं नहीं नहीं, पर ये राम और रावण की लड़ाई जिहाद थी, ये तो
आप कर रहे हैं, आज आप ला रहे हैं।
अमीश जी,
बहुत ही गलत है। नहीं
हाँ,
नहीं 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 नहीं, सुनिए सुनिए
नहीं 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 नहीं,
महाभारत में जिहाद था, इसमें जिहाद
सुनिए,
अरे इससे कोई हंसने की बात नहीं है भैया।
था।
राम, अच्छा अच्छा सुनो, अच्छा सुनो, देखिए देखिए,
ये राम राम और रावण की लड़ाई, राम प्रभु राम और रावण की लड़ाई न्याय और अन्याय की लड़ाई थी, सत्य और असत्य की लड़ाई थी, वो कभी लड़ाई नहीं थी जिहाद की।
न्याय को ही, न्याय की लड़ाई को ही उर्दू में जिहाद कहते हैं।
नहीं नहीं सर, हमें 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 कुछ तो सीमा तय करनी पड़ेगी। अरे वोट का भी जिहाद हो रहा है, राम और रावण के बीच में जिहाद हुआ था नहीं, दोनों भगवान शंकर के, दोनों, नहीं नहीं सुनना पड़ेगा जी, सुनना पड़ेगा इस बारी, नहीं नहीं, दोनों भगवान शंकर के प्रखांड भक्त थे, दोनों भगवान शंकर के प्रखांड भक्त थे, भगवान राम भी और रावण भी। सर्वज्ञानी थे रावण, लेकिन उसके बाद भी उनका वध हुआ क्योंकि उन्होंने असत्य का साथ दिया था, उन्होंने अन्याय करा था, लेकिन जिहाद तो नहीं था, जिहाद तो नहीं था। आचार्य
इतने
जिहाद
जी हैं,
मैं
का मतलब आप
लेकिन नहीं नहीं आचार्य
मैं एक सवाल पूछ लूं क्या?
जिहाद नहीं जाइए, जिहाद का मतलब देख लीजिए, ना इंसाफी के खिलाफ इंसाफ की लड़ाई को जिहाद कहते हैं।
जी हैं, सुधांशु जी हैं, मेरे को मेरे को इस पर राय ले, लेनी पड़ेगी। नहीं तो वो करिए, आप करिए, लेकिन राम और रावण की लड़ाई जिहाद नहीं थी।
यह अरबिक शब्द है, आप नहीं जानते अरबिक, आप अरबिक नहीं
ओके
नहीं, मैं एक एक
जानते, आप
एक सेकंड एक सेकंड
दस सेकंड केवल एक वाक्य।
अरबिक नहीं जानते तो
एक सेकंड सुधांशु जी,
देखिए देखिए, किस
कह दीजिए कि नहीं जानते,
आपको मैंने मौका दिया।
तरह चालाकी के साथ गुमराह करते हैं।
डिस्टॉर्ट मत कीजिए मानी जिहाद का।
इन्होंने कहा जिहाद शब्द उस समय था, उस समय तो हिंदू शब्द भी नहीं था।
जिहाद का मानी इंसाफ की लड़ाई है, जिहाद का मानी।
पूरी रामायण में कहीं हिंदू शब्द नहीं है, तो क्या हम मान लें कि राम हिंदुओं के नहीं है? यह गुमराह करने की बात।
अच्छा ठीक है ठीक है ठीक है,
हिमालय समारंभ यावत इंदु सरोवरम तद देव निर्मितम देशम हिंदुस्तानम प्रचक्षते, पुराण में लिखा है। मगर उसके बावजूद अब देखिए, अब फिर फिर
मैं ये पुराण रामायण है, गुमराह क्यों करते, झूठ बोलते हैं। मैंने रामायण कहा, महाभारत कहा,
अब झूठ है,
तो भाई पुराण भी तो, अरे ये कमाल की बात है।
मनुस्मृति कहा। अरे पुराण तो कल परसों लिखी गई है,
अब
अब पुराण कल अरे लिमिट है यार इस आदमी की पराकाष्ठा की।
क्या बात कर रहे हो? हाँ हाँ, कल परसों लिखी गई है।
कभी रामायण में जिहाद बोल रहा है, कभी कह रहा पुराण कल परसों लिखी गई है।
हाँ, पराकाष्ठा नहीं, पराकाष्ठा नहीं, कल परसों
अब अब
अब सुनिए,
लिखी गई है।
शांत शांत शांत,
हाँ
अब सुनिए, पुराण कल परसों लिखी गई, उसका भी
हाँ हाँ, कल
अब अब शांत
जवाब देता हूं।
परसों लिखी।
शांत शांत शांत,
सुनिए,
और सौ पुराण है, उनमें आधी फर्जी हैं।
अरे
अरे भाई अब आधी फर्जी, अरे भाई नहीं क्या लिमिट है भाई, अपने शब्द वापस लीजिए।
पुराण पुराण हमेशा फर्जी, आधी से ज्यादा फर्जी हैं,
आप कह रहे हैं आधी ज्यादा फर्जी, लिमिट होती है
नहीं
आधी से ज्यादा
बोलने की,
नहीं नहीं नहीं
फर्जी हैं।
बेहुदेपन की।
देखिए ये नहीं ये
मैं
अरे भाई वोट
नहीं ये नहीं ये नहीं नहीं
जिम्मेदारी के साथ कह रहा हूं,
के लिए कहां तक जाएंगे,
नहीं नहीं ये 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 नहीं ये नहीं ये नहीं
आधी से ज्यादा फर्जी हैं।
लिमिट होती है भाई।
ये नहीं, देखिए वेद
क्या बात कर रहे हो आप?
और सुनिए,
पुराण फर्जी नहीं है, वेद पुराण फर्जी नहीं है।
वेद कौन कह रहा? वेद और पुराण को एक साथ
नहीं नहीं नहीं,
और सुनिए,
मत जोड़ो आप।
ओके ओके,
वेद
सुनिए, इन्होंने कहा
ए
अलग है, पुराण अलग है।
पुराण कल परसों लिखी गई है।
ए एक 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 सर सर
हाँ,
सुनिए, अब मैं दूसरा बोलता हूं। अष्टादश पुराणेषु व्यासस्य वचनद्वयम परोपकाराय पुण्याय पापाय परमीडरम। व्यास कब हुए थे? कल परसों हुए थे। बेहुदेपन की हद होती है, बदतमीजी मत
बिल्कुल गलत बयानी।
okay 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 okay,
करिए, गलत
आप इनके झूठ को
please
बयानी गलत बयानी बोलता चला जा रहे हैं।
समर्थन कर रहे हैं।
एक मिनट एक मिनट दीजिए,
मुझे रामायण का श्लोक दिखा दें, महाभारत का दिखा दें, मनुस्मृति का दिखा दें, गीता का दिखा दें, जिसमें हिंदू शब्द हो।
अरे लिमिट होती है यार, गलत बयानी गलत बयानी की। अरे लिमिट होती है, हिंदू धर्म का मजाक उड़ाते चले जा रहे हैं चंद कट्टरपंथी वोटों के लिए। कभी जिहाद, कभी पुराण फर्जी, कभी रामायण में ये लिमिट होती है, फर्जी फर्जी।
फर्जी फर्जी फर्जी, bjp भी फर्जी।
ओके आचार्य प्रमोद कृष्णम, मैं आपके पास आता हूं। अभी काफी सारी बातें हुई, आपको क्या कहना है?
देखिए, पहली बात तो यह है कि पुराणों की जो रचना हुई वो महर्षि वेदव्यास ने की हजारों साल पहले, और उसमें हिंदू शब्द आया है। और राजकुमार भाटी जी निसंदेह विद्वान व्यक्ति हैं, बहुत ही पढ़े लिखे प्रवक्ता हैं और बहुत ही इतिहास का ज्ञान रखते हैं।
कल परसों तो नहीं कुछ लिखा गया,
उन्होंने उन्होंने जो पुराणों को फर्जी कहा, इससे मुझे ठेस लगी है। भाटी जी ने भी कहा ये मुद्दा है, मुद्दा कुछ और है। देखो, पक्की बात है, महंगाई मुद्दा है, बेरोजगारी मुद्दा है, रोजगार मुद्दा है और होना चाहिए, ये मुद्दे होने चाहिए। लेकिन क्या भारत का स्वाभिमान मुद्दा नहीं है? क्या भारत की अस्मिता मुद्दा नहीं है? इस देश पे एक हजार साल तक विदेशियों ने हुकूमत की, 800 साल मुगलों ने हुकूमत की, 200 साल अंग्रेजों ने हुकूमत की, तो क्या हम भारत के गौरव को जो गौरवान्वित करने का काम कर रहा है उसकी सराहना हमें नहीं करनी चाहिए? मैं अभी दुबई से लौटा हूं, आबू धाबी के अंदर, गल्फ कंट्री के अंदर, जहां एक हजार साल पहले चुन चुनकर मंदिर गिराए गए थे, तोड़े गए थे, मंदिरों का सफाया हुआ था। अमीश देवगन जाना, अबू धाबी जाना, यूएई के अंदर जो भव्य मंदिर का निर्माण हुआ है, इसके लिए मैं नरेंद्र मोदी को सैल्यूट करता हूं, मैं सैल्यूट करता हूं।
मैंने देखा हुआ है।
और यह मुद्दा है, और ये जो आदमी ये कहता है कि भारत की अस्मिता, भारत का अस्तित्व, सुनिए, भारत की अस्मिता, भारत का अस्तित्व, भारत का गौरव, भारत का स्वाभिमान मुद्दा नहीं है, मैं उसे देश की राजनीति में रहने का हक नहीं देना चाहता।
आप एक सेकंड रुकिए ना, वो
1950 के दशक में पहला मंदिर हिंदुओं का दुबई में बना है और उसमें पूजाएं होती रही हैं, तो क्या तब भारत का मान सम्मान नहीं था? 70 सालों में हमारा धर्म रहा, राम रहे, व्रत रहे, तीज त्योहार रहे, तो क्या तब भारत का स्वाभिमान नहीं था? आप धर्मगुरु हैं, आप न्यूट्रल रहिए, आप उसका साथ दीजिए जो सही है। और मैं भी बता देता हूं, 4 जून को इंडिया अलायंस आएगा <laughs> और डंके की चोट पे आएगा।
गृह मंत्री अमित शाह ने अब से कुछ देर पहले बहुत बड़ी बात बोली है कि नरेंद्र मोदी को अगर तीसरी टर्म मिलेगी तो शरिया लॉ को, यानी जो मुस्लिम पर्सनल लॉ है, उसको हम समाप्त कर देंगे।
को वापिस लो।
इसलिए मैं कहता हूं कि तीसरी टर्म मिलनी चाहिए नरेंद्र मोदी को। यह गृह मंत्री अमित शाह ने बोला है। Rajkumar Bhati, your reaction to this.
Amit Shah ji और माननीय मोदी जी और उनके तमाम नेता और तमाम प्रवक्ता पूरी कोशिश कर रहे हैं कि चुनाव हिंदू मुस्लिम पे
नहीं नहीं, शरिया सर माथे पे।
ठीक है, सुधांशु त्रिवेदी, सुधांशु त्रिवेदी
केंद्रित हो जाए, लेकिन वो कर नहीं पा रहे।
आपने शरिया बोला और उन्होंने वोट जिहाद बोला। शरिया और जिहाद जैसे शब्द आते ही इनके नेता क्या कहते हैं? सजदे में निगाह रहे, तमाम होश खिरत पेश बादशाह रहे, तुरंत सियासत के आगे नतमस्तक हो जाते हैं। कहां आप बोल रहे हैं? बड़े जोर जोर से डेढ़ डेढ़ गज की जबान निकाल के कहेंगे ये फर्जी है, वो फर्जी है, मगर दूसरे धर्म ग्रंथों के बारे में जैसे कहेंगे मैं उसका प्रवक्ता थोड़ी हूं, मेरे को उससे मतलब नहीं है। मगर जब आप कहेंगे शरिया, नहीं शरिया तो होना चाहिए, जिहाद, वो जिहाद का इतना मतलब समझाने लगेंगे जितना कोई मौलाना ना समझा पाएगा, जितना कोई मुफ्ती मुकर्रम बारी नहीं समझा पाएगा।
सर, कुछ महंगा हुआ कि नहीं हुआ, लेकिन सियासत
अमीश देवगन।
26 परसेंट थी महंगाई की दर और ग्रोथ ऑफ रेट
सियासत कुछ देखिए, इस देश में हर चीज महंगी हो गई, लेकिन सियासत बड़ी हल्की हो गई सर, सियासत बड़ी सस्ती हो गई।
बिल्कुल सही कहा, बिल्कुल सही कहा आपने।
इस देश के अंदर सियासत इतनी सस्ती हो गई कि वो चंद वोटों के लिए और ये सब नेताओं से मेरी बात है, वो चंद वोटों के लिए कुछ भी करने को तैयार है।
दस वर्षों में सियासत की लेवल बहुत डाउन हो गई।
ये वाकई ये, ये जो मैं कहना चाहता हूं, ये मैं दिल से कहना चाहता हूं और दिल की गहराई से कहना चाहता हूं कि चाहे कोई भी नेता हो, लेकिन सियासत बड़ी सस्ती हो गई इस देश के अंदर।
मुझे दस सेकंड दीजिएगा, मुझे आप बताइएगा।
जी जी, दस सेकेंड।
मैंने कहा कि नरेंद्र मोदी जी के फैसलों की आलोचना होनी चाहिए, लोकतंत्र की खूबसूरती, लेकिन मैं मैं पूछना चाहता, मैं मैं मैं, मैं बोलता हूं, अरे सुनो विवेक, विवेक जी सुनो, विवेक जी सुनिए, विवेक जी सुनिए, क्या भारत की, क्या भारत की नई, अरे क्या भारत, अरे मेरी मेरा सवाल तो सुन लो,
आप भी आलोचना कर दीजिए, किसी एक फैसले की कर दीजिए ना, किसी एक फैसले की कर दीजिए फिर। जी परफेक्ट तो नहीं है नरेंद्र मोदी। नहीं नहीं, मैं सुनना चाहता हूं आचार्य जी के मुंह से प्रधानमंत्री की एक आलोचना।
ये आप ही के पुराने साथी हैं, ये आप ही के पुराने साथी हैं।
वायनाड हरा देना जिता देना बात की बात है, मेरा सवाल तो सुन लो। अरे मेरे अब भी साथी हैं, सुनो सुनो, ये मेरे अब भी साथी हैं, अमीश देवगन, मैं विवेक
अरे ये आगे भी हमारे साथी रहेंगे, चिंता मत करिए, इनको खींच लाएंगे।
क्या लेफ्ट में?
श्रीवास्तव, अमीश देवगन जी, मैं विवेक, नहीं नहीं ना, ना मेरा, मेरी बारी
नहीं नहीं, आचार्य प्रमोद सुन लीजिए, दस सेकंड, दस सेकंड आचार्य जी, दस सेकंड, दस सेकंड।
अरे नहीं नहीं
है, मेरी बारी
अच्छा
नहीं नहीं नहीं, ओके बोले, ओके
है, मेरी बारी है, मेरी बारी है, मेरी बारी है, सुनना पड़ेगा, मेरा लोकतांत्रिक अधिकार है।
चलिए बोलिए, ठीक है
दस सेकंड और।
विवेक श्रीवास्तव बताओ, नरेंद्र मोदी का गुनाह क्या है?
बोलिए।
क्या भारत को नई संसद देना नरेंद्र मोदी का गुनाह है? क्या भारत से तीन सौ, कश्मीर से तीन सौ सत्तर हटाना नरेंद्र मोदी का गुनाह है? क्या अबू धाबी के अंदर भव्य मंदिर का निर्माण करना नरेंद्र मोदी का गुनाह है? क्या 500 साल के संघर्ष को विराम देकर राम मंदिर की भव्य इमारत को खड़ा करना गुनाह है? क्या भगवान का अवतार जहां होगा उस संभल में श्री कल्कि धाम का शिलान्यास करना गुनाह है?
हाँ
क्या 80
हाँ,
मैं बताता हूं, बताता हूं क्या बात है।
करोड़ लोगों को, क्या 80 करोड़ लोगों को जिनको जो गरीबी की रेखा से नीचे हैं उन्हें भोजन देना गुनाह है?
अरे सुन लीजिए गुना,
और बिना हिंदू मुसलमान के ये पॉइंट है।
मुझे बताइए ना, क्या गुनाह है?
ओके ओके, लेकिन लेकिन समय इतनी ज्यादा देता है, लेकिन ये लोकतंत्र का महापर्व है, आप सबके आगे मैं नतमस्तक हूं।
देखिए देखिए सुन लीजिए।
जी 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 जी
नहीं
में है तो एक लाइन
जी जी
नहीं मुझे बोलने दीजिए
कह देना चाहता हूं,
जी जी, पूरी पूरी।
अमीश, ये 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 फेयर नहीं।
अंग्रेजों ने हमको बांटा, फिर भी अपने देश की खातिर इन्होंने हर परिवेश को बांटा कुर्सी के उद्देश्य की।
लेकिन लेकिन मैंने फिर ये बोला कि सियासत के इस दौर के अंदर हल्कापन बंद होना चाहिए, ये मेरा निवेदन है। और इस देश की जनता को मेरा बहुत बहुत हाथ जोड़ के निवेदन है कि कृपया अपना वोट डालने जरूर जाएं। धूप, गर्मी, छाया, बारिश बहाने मत करें, वीकेंड का बहाना मत करें। अगर आपने आज वोट नहीं डाला तो कल आपका किसी पर को सवाल पूछने का अधिकार समाप्त हो जाता है, क्योंकि आप वोट नहीं डाल रहे। आप अपना कर्म तो करिए, अपना काम तो करिए। मेरा आपसे निवेदन है, क्योंकि इसे लोकतंत्र का महापर्व कहा जाता है और भारत की संसद को लोकतंत्र का मंदिर कहा जाता है, इसलिए मेरा आपसे निवेदन है। और देश की जनता, जनमानुष बहुत ज्ञानी है और जरूर वोट डालने जाएगी। आपने आर पार को आप प्रत्याशित प्यार दिया है, इसके लिए भी आपका बहुत बहुत धन्यवाद, क्योंकि एक बार फिर आपका कार्यक्रम डिजिटल पर, टीवी पर नंबर वन है। धन्यवाद आप सबको, मेरी नमस्कार, जय हिंद।